मैं निस्खान और आप देख रहे हैं नुक्कड़ न्यूज़।
दर्द के साथ बोल रहा हूँ, आज घर से निकलने डर लगता है। तो जो एमएलए आपके इधर आ रहा है कि मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ, उससे पहले सवाल करो, आप इलाके के लिए आप क्या करेंगे? सबसे पहला सवाल कि सबसे पहले तो आप क्वालिफिकेशन देखो, उनका रिकॉर्ड चेक करो। आज मेरे पास हमारे इलाके के पचास पॉइंट्स हैं। मतलब यह है कि बहुत सारे दलाल हमारे इलाके में हैं, एजेंट्स। कोई भी अगर पैसा लेकर आ रहा है तो आप समझ लो कि वो ईमानदार नहीं है। कोई दलाल एजेंट आपको बोल रहा है, आप उसके बोलने पे भी बटन दबा देते हो। मैं उन दलालों को भी बोलना चाहता हूँ, आप हमारे भाई हो, लेकिन ये चीज़ सही नहीं है इलाके के लिए। क्या पावरफुल आदमी, बिजनेसमैन आदमी आपके इलाके का डेवलपमेंट कर सकता है, इसके बारे में आप कब सोचोगे? उस टाइम पे, जिस टाइम पे कोई बोलने वाला नहीं था, उस टाइम से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग काम कर रहे हैं। हम बोलना शुरू किए, धीरे धीरे एक टीम बनी, सारे लोग हमसे जुड़े। और इस विधानसभा में भी बहुत सारे ऑफर आए, उससे पहले लोकसभा में भी बहुत सारे ऑफर आए, लेकिन वो पैसा एक रुपया हराम रहेगा। आज तक मेरी ज़िंदगी में मैंने किसी से एक रुपया लिया रहूँगा, कोई पॉलिटिशियन से।
महाराष्ट्र विधानसभा इलेक्शन का बगुल बज चुका है, सारी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारी में लग चुकी है। वहीं अब जनता को फैसला ये करना है कि 20 तारीख को जो चुनाव का दिन होने वाला है, उस दिन जनता किसको वोट डालेंगी। इस पूरे विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए सोशल वर्कर आतिफ शेख है। आतिफ जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। आने वाला इलेक्शन जो है 2024 विधानसभा, महाराष्ट्र विधानसभा का इलेक्शन है, 20 तारीख को लोग वोट डालेंगे। लोगों को किस तरह जागरूक करना है, किस तरह किस किन मुद्दों पे वोट डालना है, किस तरह से आप बात आई?
सबसे पहले अनीस भाई आपका स्वागत है और मेरी आवाम को, गोवंडी मानपुर के आवाम को अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। अनीस भाई, सबसे पहले तो जिन लोगों ने भी फॉर्म भरा है, जो भी कॉन्टेस्ट कर रहे हैं एमएलए इलेक्शन, उनको सबको मैं बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहता हूँ। और उसके बाद मैं आवाम को एक मैसेज देना चाहता हूँ कि जो भी एमएलए एमएलए के लिए यहाँ पर कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, इलेक्शन जो लड़ रहे हैं, तो उनके काम क्या हैं, उनकी जिम्मेदारियाँ क्या हैं, और एज अ आम आदमी, आम इंसान, आम नागरिक के नाते हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है। तो जो एमएलए का इलेक्शन लड़ रहे हैं, सबसे पहले मैं उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि एक एमएलए देश का प्रेसिडेंट भी चुनता है, एक एमएलए राज्यसभा मेंबर भी चुनता है, और एक एमएलए एमएलए बनने के बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट में जितने कानून बनते हैं, डेवलपमेंट के जितने आगे काम होते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, बहुत सारी कमेटी होती है, बहुत सारी समिति होती है, जिसके अंदर रहकर वो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में के थ्रू जनता को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। हर एमएलए को साल में फ़ंड आता है और एक अच्छी अच्छे अमाउंट में उनको फ़ंड मिलता है, उससे इलाके का डेवलपमेंट कर सकते हैं। उसके बाद एमएलए इलाके में कोई समस्या है उसको भी दूर कर सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट में जो असेंबली में जब वो जाते हैं तो असेंबली में उसके बारे में आवाज़ उठाकर स्पीकर के सामने वो अपनी बात रखते हैं, उसके बाद इलाके की समस्याओं को भी दूर किया जा सकता है। तो एक एमएलए को चुनना कोई नॉर्मल बात नहीं है। आप एमएलए को चुन रहे हो, बहुत बड़ी बात है ये, क्योंकि वही एमएलए प्रेसिडेंट भी चुन रहा है, देश का प्रेसिडेंट भी वही एमएलए चुन रहा है, वही एमएलए राज्यसभा मेंबर भी चुन रहा है, और वही एमएलए आने वाले हमारे स्टेट की बहुत सारी पॉलिसी, जो पॉलिसी मैटर होते हैं, चाहे वो कानून से रिलेटेड हो, कोई नया कानून बनाना है, डेवलपमेंट से रिलेटेड कोई पॉलिसी अगर बनाना है, कोई भी अलग अलग पॉलिसी अगर बनाना है, कोई नया कानून लाना है, वो सारे मैटर पे एक एमएलए काम कर सकता है। तो एमएलए चुनने के लिए बहुत ही ज़िम्मेदारी से आप चुनो। किसी भी एमएलए को अगर आप चुन रहे हो, किसी के बारे में अगर आपकी राय बन रही है, सबसे पहले तो जो एमएलए आपके इधर आ रहा है कि मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ, उससे पहले सवाल करो। आप सवाल क्यों नहीं करते? मेरे लोगों से ये मेरा मेरा सवाल है कि आप सवाल क्यों नहीं करते? उसके बाद उनसे पूछो कि आपके पास कोई मैनिफेस्टो है क्या, इलाके को लेकर आप क्या काम करेंगे। आपकी पार्टी का मैनिफेस्टो है, ठीक है, आप महाराष्ट्र लेवल पे क्या काम करने वाले हो आपकी जगह पे, लेकिन इलाके कोई भी इलेक्शन अगर हो रहा है ना तो लोकल लेवल पे वो इलेक्शन होना चाहिए। स्टेट लेवल पे ठीक है आपका मैनिफेस्टो है, आपने एक मैनिफेस्टो बनाया कि हम स्टेट गवर्नमेंट आने के बाद हम इतने रोजगार देंगे, हम ये ये काम करेंगे, लेकिन इलाके के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहला सवाल। क्योंकि इलाके की समस्याओं पे अगर काम नहीं होगा तो फिर हम कैसा बोलेंगे कि डेवलपमेंट हो रहा है महाराष्ट्र का या इंडिया का डेवलपमेंट हो रहा है। तो बस मैं यही बोलना चाहता हूँ।
और तो अभी देखो वोट डालने के लिए तो 20 तारीख को लोग जा रहे हैं, यहाँ पे कई सारी राजनीतिक पार्टियां हैं, तो चुने कैसा? ये लोगों के बीच में बहुत कंफ्यूजन है यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। करीब जैसी जानकारी मिली करीब 27 से 40 लोगों ने अभी तक के नॉमिनेशन के फॉर्म भरे हैं, तो लोग चुने कैसा, किस किस तरह चुने लोगों?
सबसे पहले तो जो भी आपके इलाके में, हमारे इलाके में जो भी एमएलए का इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनकी सबसे पहले तो आप क्वालिफिकेशन देखो, उनका रिकॉर्ड चेक करो, उनके अंदर मैच्योरिटी है, वो समझदार है कि नहीं। सबसे देखो, बहुत जिम्मेदारी के साथ मैं ये बात बोल रहा हूँ, एक इंसान पढ़ा लिखा है लेकिन समझदार नहीं है तो वो कैसा हैंडल करेगा इलाके को, इलाके को कैसा समझेगा। आज मेरे पास हमारे इलाके के पचास पॉइंट्स है, मेरी रिसर्च है पिछले चार पाँच साल में। जब चार साल पहले लॉकडाउन के बाद में जब कोई बोलने वाला नहीं था इलाके में, जब कोई बोलने वाला नहीं था, कोई आवाज़ उठाने से भी डरता था, क्योंकि यहाँ के एक एक्स नगर सेवक को उस टाइम पे जेल में डाला गया, जो भी रीज़न था उस पर मैं बात नहीं करूँगा, जो कुछ भी था उसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं है, क्या वजह से उनके साथ क्या हुआ, उन, उनका क्या मसला था। लेकिन उस टाइम पे, जिस टाइम पे कोई बोलने वाला नहीं था, उस टाइम से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग काम कर रहे हैं। हम बोलना शुरू किए, धीरे धीरे एक टीम बनी, सारे लोग हमसे जुड़े। लेकिन मेरा बोलने का मकसद आवाम से है कि सबसे पहले आप उनकी क्वालिफिकेशन चेक करो, उनका रिकॉर्ड चेक करो कि वो सही रिकॉर्ड है कि नहीं उनका, वो पढ़े लिखे है ठीक है, उसके बाद उनकी समझदारी उनके अंदर है कि नहीं, वो सारी चीज़ों को हैंडल कर सकते हैं कि नहीं इलाके के
नहीं, ये जिस तरह जिस तरह आप बता रहे हो कि ये सब चीज़ें चेक करें, तो यहाँ की जनता जो है बहुत सारी जैसे गरीब बस्ती है, यहाँ पे स्लम में लोग रहते हैं, तो ये किस तरह चेक करें ये लोग?
इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट होती है। अभी जितने भी लोगों ने फॉर्म भरे, आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जाओ, आप सर्च करोगे अपने विधानसभा के बारे में तो आपको सारे लोगों की लिस्ट आएगी, आप उससे भी चेक कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपके इलाके में वो आ रहा है तो आप उससे सवाल करो कि आप मेरे इलाके के लिए क्या करेंगे, आपका क्या प्लान है, आपके पास प्लान है भी या नहीं है।
मगर देखा ये गया लोग आज सवाल करने से डरते हैं, उनको लगता है नेता आया मतलब बहुत बड़ा हस्ती है, तो कहीं ना कहीं लोगों में एक डर बना रहता है।
प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे दलाल हमारे इलाके में हैं, एजेंट्स, दलाल, जो किसी भी नेता को इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं चंद पैसों के लिए, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं कि वो बहुत बड़ा आदमी है। आप देखो, सालों से यहाँ पर जो लोगों ने कुछ काम नहीं किए, आज वो लोग यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। आज वो अपने पैसे के बल पर यहाँ पर आए, आज वो अपनी हवा भी बना बना रहे, दस जगह ऑफिस खोल रहे हैं, कोई क्या कर रहा है, कोई किसी का कोई पार्टी से टिकट लेकर, वो चार साल से गायब थे, पाँच साल से गायब थे, लेकिन अचानक से वो लोग आ रहे और पैसा खर्चा कर रहे। तो मेरी आवाम को, मेरा ये, मेरी आवाम से सवाल है कि आप डरते क्यों हो? कोई भी अगर पैसा लेकर आ रहा है तो आप समझ लो कि वो ईमानदार नहीं है। अगर वो पैसा खर्चा कर रहा है तो वो बिजनेस करने के लिए आ रहा है। आज हमारे इलाके के ऊपर सबकी नज़र है, आज हमारे इलाके के ऊपर सबकी नज़र है। जिस तरह धारावी का रीडेवलपमेंट का काम चालू है, उसी तरह कल को यहाँ पर भी बहुत सारे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में भी सोचो। सबसे पहले आप सवाल करो कि आप मेरे इलाके के लिए क्या करोगे। आप उनसे पूछो, हमारे इधर की समस्याओं के बारे में आपके, आपको पता है क्या? आपके पास क्या प्लान है हमारे इलाके को लेके, आप कैसा डेवलप करेंगे? एक नेता आता है, दस लोगों को जमा करता है, मीटिंग करता है, अपनी बात सुनाता है, करता है, चले जाता है। आप लोग सुनते हो और उसके बाद भूल जाते हो। फिर वो इलेक्शन आएगा, इलेक्शन के टाइम पे जिस दिन वोटिंग रहेगी आप चले जाते हो, बिना सोचे समझे आप किसी का भी जाके बटन दबा देते हो। कोई दलाल एजेंट आपको बोल रहा है, आप उसके बोलने पे भी बटन दबा देते हो। तो इन सब चीज़ों से आप बचो। कोई भी आपके इलाके में आ, आ रहा है, आप उससे सवाल करो, आपके पास क्या प्लान है हमारे इलाके को लेके। आज मेरे पास गोवंडी के पचास पॉइंट्स है, मेरी रिसर्च है पिछले चार पाँच साल की। ये मेरी रिसर्च है कि मैंने हर, हर इलाके के बारे में रिसर्च किया हूँ कि कौन से इलाके में क्या क्या समस्या है, किस तरह हम गोवंडी का माहौल चेंज कर सकते हैं, किस तरह हम आने वाले आ, दो साल, पाँच साल, दस साल के अंदर हम गोवंडी का जो माहौल है उसको बदल सकते हैं, डेवलपमेंट ला सकते हैं। जो जो समस्याएं हमारे इलाके में, चाहे वो नशे से लेके हो, क्राइम से लेके हो, चाहे एजुकेशन से लेके हो, हेल्थ से लेके, हेल्थ से रिलेटेड हो, चाहे कोई भी फील्ड से रिलेटेड हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड हो, पब्लिक वेलफेयर से रिलेटेड हो, चाहे उसके अलावा और भी कोई समस्या हो, पानी की हो, चाहे और साफ़ सफ़ाई की हो, कोई भी समस्या हो, उस पर हम किस तरह से काम करना चाहिए, हमारा प्लान, एक प्लान होना चाहिए कि हम इस तरह से रोड मैप बनाएँगे और इस पर इस तरीके से हम काम करेंगे, या हमारी टीम रहेगी जो इस पर काम करेगी। तो वो कोई प्लान इनके पास है क्या? आप इनसे सवाल करो। इनका मैनिफेस्टो जो है, आप महाराष्ट्र स्टेट का मैनिफेस्टो हमको मत दिखाओ, आपका पार्टी का हमको मैनिफेस्टो, हमारे इलाके का मैनिफेस्टो एक अलग से होना चाहिए और वो मैनिफेस्टो पे काम होना चाहिए। वो मैनिफेस्टो अगर वो आपको दिखा रहा है, आप उससे पूछो, और या अगर वो आपके पास वो मैनिफेस्टो ला उसमें पढ़ो, कोई अगर चीज़ उसमें नहीं ऐड कर रहा है जो आपकी समस्या है, तो आप उसको बोलो ये चीज़ इसमें ऐड कर, और आप उसके बाद उससे सवाल करो कि आप ये सारे मैनिफेस्टो देखो। इलेक्शन के टाइम पे तो हर कोई बड़े बड़े वादे करेगा, हर चीज़ के लिए हाँ बोलेगा। आप उसको बोलोगे यहाँ पे मेरे को स्विमिंग पूल चाहिए, वो बोलेगा मैं बना के दूंगा। आप उसको बोलेगे मुझे बंगला चाहिए, वो बना के देगा। कोई चीज़ के लिए आपको मना नहीं करेगा। लेकिन इलेक्शन के बाद क्या वो चीज़ वो करने वाला है, वो चीज़ के लिए कैपेबल है क्या वो, या वो उतना उसको जानकारी है क्या डिपार्टमेंट्स की, काम करने का उसके अंदर कुछ लगन है, कोई उसके अंदर समझ है काम की, ये सारी चीज़ें आप देखो, उसके बाद में किसी को आप वोट करो। बिना सोचे समझे आप अपने अधिकार का गलत इस्तेमाल या नासमझी की वजह से और लापरवाही की वजह से आप अपना वोट किसी को भी मत दो। जो आने वाले वक्त में हमारे इलाके को आज आज कितने सारे मसाइल हमारे इलाके में है, कोई पूछने वाला नहीं है। चार चार पाँच पाँच साल से हम लोग छः छः साल से माशाल्लाह काम कर रहे हैं। हर इशू पे हम लोग बात करते हैं, हर इशू के पीछे हम लोग फॉलोअप लेते हैं, तब जाके बहुत सारे इलाके में काम हो रहे हैं। तो आप देखो समझो, उसके बाद किसी को वोट दो, बिना सोचे समझे आप किसी को वोट मत दो।
आतिफ जी, देखा ये गया है अक्सर मानखुर्द विधानसभा की बात करूँ तो यहाँ पे अक्सर बाहर के लोग आके इलेक्शन लड़ते हैं और जीत भी जाते हैं। हमारे यहाँ से कोई ऐसा क्यों नहीं खड़ा होता है, या हमारे यहाँ की जनता या वहाँ के लोग यहाँ के अपने अपने ही बीच के लोगों को क्यों नहीं सपोर्ट करती है?
मनीष भाई, बहुत दर्द के साथ बोल रहा हूँ, आज घर से निकलने डर लगता है कि मैं किसी नेता के साथ दिख जाऊँ और मुझे कोई बोल दे कि मैं बिका हूँ। बहुत लोगों ने खरीदने की भी कोशिश की है, चाहे ये विधानसभा में चाहे लोकसभा में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अल्लाह जानता है तो मैं कभी बिका नहीं और ना कभी ज़िंदगी में बिकूंगा इंशाअल्लाह। तो मसला है ना पैसे का है। कोई भी पैसा लेकर आता है, एक बड़ा आदमी आता है, बड़ा नाम आता है, बड़ी गाड़ी लेके आता है और हमारे लोग उसके पीछे चले जाते हैं बिना कोई सोचे समझे। कुछ दलाल ऐसे होते हैं जो जगह जगह पे मीटिंग रखते हैं, ऑफिस खोलते हैं, ऑफिस खुलवाते हैं। मैं उन दलालों को भी बोलना चाहता हूँ, आप हमारे भाई हो, लेकिन ये चीज़ सही नहीं है इलाके के लिए। आप अगर इस तरीके से अगर आप काम करोगे, चंद पैसों के लिए आप किसी भी गलत इंसान का अगर साथ दे दोगे तो इलाके का क्या होगा, आने वाली नस्लें आपको बददुआ लगे, आने वाली नस्लों के हाई लगेगी आपको। आज हमारे इलाके में हमारे बच्चे आज कौन से ट्रैक पर चल रहे हैं, आज हमारे बच्चों का फ्यूचर क्या है। हम जब छोटे थे चंद लोग नशा करते थे, आज नशा आम है हमारे इलाके में। हम नहीं बोल सकते कि कौन सा बच्चा नशा कर रहा है और कौन सा बच्चा नशा नहीं कर रहा है। तो ये जो हमारे पहले के लोग थे वो थोड़ा सा उस टाइम समझदारी दिखाते। उस टाइम पे भी हमारे इलाके में एक बड़ा आदमी आया, सारे लोगों ने उसका साथ दिया। आज उसमें से बहुत सारे लोग उसका विरोध कर रहे हैं। जब वो आया, पैसा लेकर आया, बड़ी गाड़ी लेकर आया, मैं छोटा था, मैं उतना समझदार नहीं था।
शिवाजी नगर सिग्नल पे फ़र्स्ट टाइम मैंने उनको देखा था। सारे लोग, पूरे गोवंडी के लोग, ज़्यादातर लोग उसके पीछे भाग रहे थे।
कौन थे वो? नाम क्या?
वो हमारे स्थानिक एमएलए साहब हैं जो उस टाइम पर आए थे। तो उस टाइम पर जब वो आए तो सारे लोग पैसे के लिए उनके पीछे लग गए, पावर के लिए उनके, भाई पावरफुल है, पैसे वाला है। क्या है ये? क्या पावरफुल आदमी, बिजनेसमैन आदमी आपके इलाके का डेवलपमेंट कर सकता है? इसके बारे में आप कब सोचोगे? ये सवाल आप क्यों कब करोगे? कोई अगर बड़ा बिजनेसमैन है, किसी का सेटअप बहुत बड़ा है, वो कैसा टाइम देगा इलाके को? शेड्यूल ही नहीं बैठेगा उसका, काम करने के लिए उसका शेड्यूल ही नहीं बैठ सकता है। आप अगर हमारे इधर टैलेंट की कमी है क्या? आज हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खुद एच एस सी इंजीनियर हूँ, मुझे काम की समझ है, मैं इंफ्रास्ट्रक्चर को भी समझता हूँ, मैं हेल्थ सेफ्टी इन्वायरमेंट इंजीनियर हूँ, मैं हेल्थ हेल्थ को भी समझता हूँ, इन्वायरमेंट को भी समझता हूँ। आज इन्वायरमेंट की हालत हमारे पास, हमारे इधर क्या है, डंपिंग है, एस एम एस कंपनी क्यों नहीं हटी?
तो आपने इस बार फॉर्म क्यों नहीं भरा? नॉमिनेशन का फॉर्म इस बार क्यों नहीं किया आपने?
अनीस भाई, मेरा प्लान नहीं था, मुझे बहुत लोगों के फ़ोन आए, बहुत लोगों ने बोले कि
क्योंकि क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी वक्त से आप इस एरिया में, इलाके में, पूरे विधानसभा की अगर बात करूँ तो पूरे विधानसभा में आप काफ़ी वक्त से काम कर रहे हो, ज़मीनी स्तर पर आप काफ़ी रिसर्च किया आपने, तो आप इसको भरना चाहिए था आपने फॉर्म, क्यों नहीं भरा?
नहीं, मुझे देखो, मुझे मुझे ऐसा लगा कि मेरे फॉर्म भरने से कोई तीसरा चौथा ना आ जाए, मैं इस चीज़ के बारे में सोचा, वोट बटे ना, बहुत सारी चीज़ें उसमें है।
वोट बटने का डर।
उसके बाद मेरा उस चीज़ को लेकर प्लान भी नहीं था, मैं कॉरपोरेशन पे काम कर रहा था और मैं विधानसभा पे भी मैं काम कर रहा हूँ, तो बहुत सारे उसके पहलू है। फिर कुछ अपने लोग भी खड़े हो गए, तो उस वजह से भी मैंने सोचा कि बहुत सारे अपने लोगों को भी नुकसान हो सकता है, तो बहुत सारे उसके पहलू है। लेकिन इंशाअल्लाह जब भी मैं लड़ूंगा तो मैं खुल के लड़ूंगा और बोल दूंगा पहले कि मैं ये लड़ने वाला हूँ, मैं अचानक से कोई चीज़ में नहीं आऊँगा, ना किसी के मैं अपना पर्सनल फ़ायदा देख के आऊँगा, मैं जो कुछ भी करूँगा मैं खुलेआम करूँगा। और इस विधानसभा में भी बहुत सारे ऑफ़र आए, उससे पहले लोकसभा में भी बहुत सारे ऑफ़र आए, लेकिन वो पैसा एक रुपया हराम रहेगा। आज तक मेरी ज़िंदगी में मैंने किसी से एक रुपया लिया रहूँगा, कोई पॉलिटिशियन से। मैं हमेशा अपनी जेब का खर्चा किया हूँ और आज भी मैं जो भी काम कर रहा हूँ, हलाल रोजी मेरी जो मेहनत की कमाई मैं उससे काम करता हूँ और मेरा अल्लाह उसका गवाह है। मैं दुनिया को सफाई नहीं दूंगा, मेरा अल्लाह जानता है और मेरा अल्लाह से बड़ा मेरे लिए कोई नहीं है। मुझे उससे उम्मीद है और मैं उसके भरोसे चल रहा हूँ। बस मैं लोगों को ये बोलना चाहता हूँ कि आप लोग सोच समझ कर वोट दो। आपका वोट एक वोट एक एक वोट कीमती है। आप सोचो, एक एमएलए जो बनता है वो प्रेसिडेंट भी चुनता है देश का, एक एमएलए राज्यसभा मेंबर भी चुनता है और एक एमएलए स्टेट की सारी समस्याओं को भी असेंबली में उठा सकता है, नए कानून ला सकता है, अलग अलग पॉलिसी बना सकता है। कुछ पॉलिसी नहीं है, कुछ पॉलिसी मैटर है, उस पर भी काम कर सकता है। बहुत सारी उसको बहुत सारे फंड मिलते हैं, बहुत सारे इलाके का डेवलपमेंट हो सकता है। जो एजुकेशन के आज हमारे इलाके में इशू है, हेल्थ को लेकर इशू है, हॉस्पिटल्स की कमी है, और भी बहुत सारे इशू है। कम से कम एक पचास इशू मेरे पास है जिस पर काम नहीं हुआ है।
जिस पर काम नहीं हुआ है, होना चाहिए था। तो वो सारी चीज़ें हैं। मैं आप लोगों को यही अपील करना चाहता हूँ कि आप लोग अपना जो भी आपके पास आ रहा है, आप उससे सवाल करो, आप उससे पूछो कि आप मेरे इलाके के लिए क्या करोगे, और बिंदास पूछो। आपके दिल में अगर लालच नहीं होगी ना, आप बिंदास पूछोगे। मेरे दिल में लालच नहीं किसी चीज़ की, मैं हर किसी से सवाल करता हूँ और मैं इसीलिए सबसे दूर रहता हूँ। आज मैं आपको किसी नेता के करीब में नहीं मिलूंगा क्योंकि मैं डरता हूँ मेरी इज्जत के लिए। आज मैं ईमानदारी से काम किया हूँ, मेरे पे कोई इल्ज़ाम नहीं लगा लगा सकता अल्हम्दुलिल्लाह। ना मैं उस इल्ज़ाम से भी डरता हूँ कि मेरे पे कोई इल्ज़ाम ना लगाए कि मैं इसके साथ में उसके साथ में चंद पैसों के लिए। आज हमारे इलाके में ऐसे ऐसे लोग हैं कि कोई भी पार्टी के साथ अगर आप वो सही भी है उसके साथ में भी खड़े होना तो कोई ना कोई आपको दूसरा अपोजिशन वाला इल्ज़ाम लगाएगा, इनको इतना पैसा मिला उतना पैसा मिला। उस डर से भी घर से निकलने डर लगता है। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ, आप बिंदास पूछो, आप आप ताकतवर हो, आपका एक एक वोट ताकत ताकत उसके अंदर ताकत है। ये हमारे मोहताज है, इनको हमारे वोट की ज़रूरत है। ये आते हैं, आप उनसे सवाल करो, पूछो, अपने इलाके के बारे में पूछो, अपनी समस्या उनके सामने रखो। वो अगर उस चीज़ के लायक है तो आप उसको वोट दो, नहीं तो उसको वोट मत दो। इस बात को समझो, इसको हर चीज़ को आप लोग हल्के में मत लो। हम लोग काम में कितनी तकलीफ हो रही है मालूम है, जब से इलेक्शन आया कितनी तकलीफ हो रही है, मैं देख रहा हूँ। कोई वहाँ भाग रहा है, कोई वहाँ भाग रहा है, कोई पैसे के लिए वहाँ भाग रहा है। कुछ लोग अपने से भी सवाल कर रहे हैं, भाई कुछ होएगा कि नहीं। अरे मैं बोला ये क्या हो रहा है, किसी को कुछ नहीं पड़ी है, सबको पैसा चाहिए। क्या पैसा, तुम हलाल रोजी की तरफ जाओ। साल पाँच साल आप लोग कमा के अपना घर का आपका खर्चा चलता है, आप जॉब पे जाते हो, जो भी काम करते हो उससे ही आपका घर का खर्चा चलता है। कोई ये लोग आके आपको आपका घर चलाते हैं क्या, या जीतने के बाद कोई आपका घर चलाएगा क्या? क्यों आप लोग इस तरह से हो जाते हो, क्यों अपने इलाके को बर्बाद कर रहे हो? मत करो ऐसा। आज कितनी माएँ बहनें हमारी परेशान है। डेढ़ साल की बच्ची का क्या हुआ अभी तक उसका पता नहीं लग रहा है, अभी तक उसकी रिपोर्ट तक नहीं आई पोस्टमार्टम की। कौन पूछेगा इसके बारे में? वो बच्ची क्या मासूम बच्ची थी, कोई उसके बारे में आज पूछने वाला नहीं। सब गए मीडिया में बयान दिए चले गए। कोई आज जा रहा है क्या उसके घर पे? कोई पूछा क्या उससे जाके कि क्या हुआ उस बच्ची का? इसी तरह से और बच्ची जाएंगी, सबकी बच्चियां हैं, सबके घर में बच्चे हैं। ऐसे बहुत सारे मसाइल है, पानी के मसले, अलग अलग मसले हमारे पास आते हैं कंप्लेन, हम कैसा कैसा कर, करके करते हैं, हमारे काम धंधे से, हमारे बिजनेस से टाइम निकाल के हम लोग करते हैं, हमारा नुकसान करा के हम लोग काम करते हैं लोगों का। तो आप सवाल करना सीखो, सवाल नहीं करोगे, अगर आप लोग सवाल नहीं करोगे कोई भी आके आपके सर के ऊपर बैठेगा और आपको गलत चलाएगा, आपके इलाके का नुकसान करेगा और अपना फायदा करेगा सिर्फ। आज यहाँ पर हमारे इलाके के ऊपर बहुत सारे लोगों की नज़र है, आप इस, इस चीज़ को भी समझो। जिस तरह से धारावी में जो कुछ भी हुआ है पिछले डेढ़ दो साल के अंदर, आगे हमारे इलाके में वो चीज़ नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को भी आप समझो।
बस मैं यही बोलना चाहता हूँ आप लोग को, अपना वोट का सही इस्तेमाल करो और अपना वोट सही जगह पर दो। जो आपको लगता है कि ये इंसान सही है, पढ़ा लिखा है, समझदार है, इलाके को काम कर सकता है, इलाके को आगे लेके जा सकता है, इलाके का डेवलपमेंट कर सकता है, हर हर फ़ील्ड पर काम कर सकता है, वैसे इंसान को आप जिता कर लेकर आओ। वरना आप वोट मत दो, नोटा पे वोट दबाओ चाहिए तो। अगर आपको सही लगता है तभी आप उस इंसान को वोट दो, बिना सोचे समझे, जात धर्म की राजनीति पर भी आप मत जाओ। आप इंसान को उसकी समझदारी पे, उसके आ, उस, उसकी ईमानदारी पर आप उसको वोट दो। बस मैं यही बात कहकर अपनी बात खत्म करूँ।